Hello friends and welcome back to my channel. आज मैं लेकर आई हूँ diarrhea और उससे रिलेटेड नेचुरल रेमेडीज़। तो आइए अपना वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आप मेरे चैनल जेन नेक्स्ट मॉम में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए अपना वीडियो शुरू करते हैं। diarrhea बहुत ही आम है बच्चों के लिए। या दांत निकल रहे होते हैं तब तक अक्सर देखा गया है कि बच्चों को diarrhea हो जाता है। पहले तो ये सिम्टम्स को आपको पकड़ना ज़रूरी है कि बच्चे को diarrhea है कि नहीं। अगर चार बार से ऊपर वो पॉटी कर रहा है, बच्चे को बुखार आना, बच्चे को उल्टी होना, ये भी एक फैक्टर्स होते हैं। मगर ज़रूरी नहीं है कि हर बार बच्चे को दस्त हो तो ये दो फैक्टर विजिबल हों। ये कभी-कभी आते हैं, मगर ये पार्ट है diarrhea के। आप उस बच्चे को पहले तो मैक्सिमम पानी इंश्योर कीजिए। बच्चे को जब भी पानी पिलाएं, बॉइल्ड पानी पिलाएं। भले आपके घर में आरओ लगा हो, मगर जब आपके बच्चे को diarrhea हो गया है तो आप बॉइल्ड पानी करके रख लीजिए और आप उन्हीं को बच्चे को पिलाइए। बच्चे की जो भी दूध की बॉटल है या जो भी, उसको स्ट्रिक्टली स्टरलाइज कीजिए। आप चाहें तो अगर आपका बच्चा नारियल पानी पीता हो तो नारियल पानी भी दे सकते हैं, वो बहुत ही अच्छा है बच्चों के लिए। ज़रूरी न्यूट्रिएंट्स भी होते हैं और बच्चे के जो फ्लूइड लॉस हो रहा है उसको भी वो कोप अप करता है। आप उनको केला भी दे सकते हैं। अगर बच्चे को केला पसंद है तो diarrhea के लिए केला बेस्ट है। अगर बच्चे केला नहीं खा रहे हैं तो आप जो है उनको साबूदाना भी दे सकते हैं। आप साबूदाना बहुत तरह से बना सकते हैं। साबूदाने की आप खिचड़ी बना सकते हैं, उसको नाइट फोर्थ सोक कर दीजिए, भिगो के छोड़ दीजिए, फिर नेक्स्ट डे उसका पोहा सा बना सकते हैं आप। उसमें सिंपल हींग जीरा डाल, टमाटर, धनिया मिर्चा डाल के आप उसका सिंपल पोहा भी बना के दे सकते हैं बच्चे को। आप चाहें तो बच्चे को साबूदाने की खीर भी बच्चे को खिला सकते हैं, मगर आपको ये ध्यान रखना है कि आपको पहले साबूदाना सोक करना है, फिर उसके बाद पानी में उसको अच्छे से बॉयल करना है, ज़्यादा पानी में बॉयल करना है। फिर जब वो एकदम मैशी सा हो जाए तो ज़रा सा दो तीन चम्मच दूध डाल के उसमें, चाहे तो इलायची भी पेट के लिए अच्छी होती, वो पाउडर डाल के हल्का चीनी डाल के आप बच्चे को खिला सकते हैं। आप ये भी कर सकते हैं कि आप बच्चे के लिए खिचड़ी बना सकते हैं, मूंग की दाल की, पीली मूंग की दाल की आप खिचड़ी बना के बच्चे को छौंक लगा के खिला सकते हैं। नेक्स्ट आप ये कर सकते हैं कि मूंग की दाल, दलिया और चावल मिला के खिचड़ी बना सकते हैं। थोड़ी सी सब्जी, सब्जियों का कंटेंट कम रखिएगा क्योंकि उनको वाटरी चीज़ें ज़्यादा देनी है, इसलिए आप इस तरह से भी बना सकते हैं। आप बच्चा अगर आपका चावल खाता है तो आप उसको चावल का दही भी दे सकते हैं, चावल दही खिला दीजिए, या दही सिर्फ खाता हो तो बच्चे को दही खिला, दही भी बहुत हेल्दी होती है बच्चों के लिए। नेक्स्ट आप ये कर सकते हैं, जो लावा धान आती है, धान जो लाई लावा जो दिवाली के समय आता है, आपने चार पाँच चम्मच खील को ले लिया, फिर उसको जो है ए, एक डेढ़ ग्लास पानी में आप वो चार पाँच चम्मच खीर डाल के उसको पकाइए, अच्छे से बॉयल करिए। बॉयल होने के बाद जब उसका पानी आधा हो जाए तो उसको स्ट्रेन करके आप बच्चे को पिला सकते हैं। दिन भर नॉर्मल टेम्परेचर में भी पिलाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं, गर्म देने की कोई कंपल्सन नहीं है। आप बच्चे को दो दो तीन तीन चार चार चम्मच दे सकते हैं अगर आपका बच्चा बहुत छोटा है तो। अगर आपका बच्चा थोड़ा बड़ा है, वन ईयर्स अबव है, तो मैं सजेस्ट करूँगी कि वही लावा जो है, आप जैसे मखाना रोस्ट करते हैं, इसका थोड़ा सरसों के तेल में लावा डाल के उसमें थोड़ी हल्दी और थोड़ा नमक डाल के उसको अच्छे से रोस्ट कर दीजिए, फिर अपने बच्चों को खिलाइए। लावा बहुत ही बेस्ट रेमेडी है बच्चे के diarrhea को रोकने के लिए। साथ ही साथ आप बच्चे को होम्योपैथी की दवाइयाँ भी दे सकते हैं जो diarrhea के लिए एस बी एल की आती है। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से भी परचेस कर सकते हैं। आपको बहुत चीज़ों का परहेज़ करना पड़ेगा, जैसे कि आप बच्चे को दूध कम से कम दीजिए, क्योंकि डाइजेस्ट नहीं होता है दूध, तो आप दूध कम से कम दीजिए उस समय। आपका बच्चा छः महीने से ऊपर का है तो ही आप उसको दूध कम से कम क्वांटिटी में दीजिए, एल्स माँ का दूध ही सबसे बेस्ट होता है diarrhea को कोप अप करने के लिए ज़ीरो टू सिक्स मंथ्स में। diarrhea के समय आपको सख्ती से बिल्कुल भी चॉकलेट नहीं खिलाना है बच्चे को, ना चॉकलेट खिलाना है ना कोई जंक फूड खिलाना है, आपको घर के बने प्रोडक्ट ही खिलाने हैं फर्स्ट ऑफ ऑल। दूसरा, पराठा पूड़ी जैसी हैवी चीज़ें बिल्कुल भी नहीं देनी है बच्चे को। और साथ ही साथ बच्चे को एक्टिव रखना। अगर आपका बच्चा बहुत ज़्यादा एक्टिव नहीं है, आपको लग रहा है कि वो बहुत ज़्यादा डल सा हो रहा है, तो आपको मेडिकल इंटरवेंशन की ज़रूरत है। आप प्लीज़ डॉक्टर को जाके दिखाएं। आपको दो तीन दिन तक अगर बच्चा मैनेजेबल है घर में तो प्लीज़ इसको देसी तरीके से बच्चे को ठीक करने की कोशिश कीजिए। अगर आपको लगता है आपका बच्चा बहुत लेथार्जिक हो रहा है तो प्लीज़ मैं सजेस्ट करूँगी कि आप पीडियाट्रिशियन से मिलिए और उनसे ये चीज़ें डिस्कस कीजिए कि हो सकता है आपके बच्चे को कहीं डिहाइड्रेशन तो नहीं हो रहा है, क्योंकि डिहाइड्रेशन diarrhea के सिम्टम्स ऑलमोस्ट एक जैसे हैं, तो उसको ईजीली डिफ्रेंशिएट करने के लिए समय चाहिए होता है। नेक्स्ट, क्योंकि बच्चा कमज़ोर होने लगता है, उसमें अगर आप नींबू पानी शिकंजी बना के पिला के देंगे तो वो ज़्यादा बेहतर होगी नॉर्मल पानी के कंपैरिजन में। बच्चे को diarrhea होने पर उनकी शिकंजी कैसे बनाएं? बच्चों की diarrhea होने पर शिकंजी जब आप बनाइए तो जैसे आपने एक गिलास पानी लिया है तो एक पूरा नींबू उसमें डालिए और उसमें नमक, काला नमक, चीनी डाल के अच्छे से स्टर करके फिर बच्चे को पिलाइए। इस तरह से जो शिकंजी आप बनाएंगे तो बच्चे के लिए हेल्पफुल रहे। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल जेननेक्स्ट मॉम को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन हिट करना मत भूलिए।